Hello everyone, welcome to my YouTube channel. How are you? Today we are going to discuss possessives. Possessives क्या होते हैं? नाउन जो होता है, सारी चीज़ें जो हमारे आसपास की नाउन हैं, उन्हीं का, उन्हीं को Possessive फॉर्म में लिखना ही possessives कहलाता है, है ना। तो जो Possessive पोजीशन शो करेंगे वही हमारा Possessive होता है। लाइक, uh, यहाँ देखिए, noun have a possessive form. जो नाउन होता है, नाउन कौन है? Noun is the name of person, place, animal और थिंग। कोई लड़का, कोई लड़की, कोई बच्चा, है ना। तो सब चीज़ें जितनी भी है क्या है? नाउन है। तो noun have a possessive form for which we add an apostrophe. And apostrophe का सिंबल क्या है? ये है। This is the symbol of apostrophe. जब हम किसी भी नाउन में अपोस्ट्रॉफी को ऐड कर देते हैं, then it shows possession. Possession यानी कि ओनरशिप को दिखाना, यानी कि ओनरशिप को दिखाना ही पोजेशन कहलाता है और वो नाउन हमारा Possessive बन जाता है। अब नाउन तो सारे ही हैं। बॉय, ये एग्जांपल देखें, boys bat, boy bat, bat किसका है? बॉय का। तो we will write it, the bat belongs to the boy. Hmm, the bat belongs to the boy. Hmm, boy's mother, माँ किसकी है? बॉय की। The mother of the boy, of the boy. तो टीचर किसकी है? Boys teacher. टीचर किसकी है? The teacher, the teacher belongs to the boy. जो टीचर है वो किसकी है? लड़के की टीचर है, उस बच्चे की टीचर है। तो यहाँ पर जो ये अपोस्ट्रॉफी का सिंबल आप देख रहे हैं, दिस इज Possessive, है ना। This show possession, this show ownership, ये सब ओनरशिप को दिखाते हैं। अब जैसे कि हम सब अभी एस लगाने से अगर हम एस लगा दें, अपोस्ट्रॉफी एस लगा दें या सिंपल एस लगा दें, तो उसमें क्या डिफरेंस है? यानी कि सिंगुलर फॉर्म होती है, प्लूरल फॉर्म होती है और Possessive फॉर्म होती है। सिंगुलर फॉर्म में हम किसी भी चीज़ को कैसे समझेंगे? सपोज सिंगुलर फॉर्म में हमने लिखा गर्ल, ये गर्ल है, एक लड़की है, सिंगुलर नंबर में है। हम्म? जब हम इसको प्लूरल फॉर्म में चेंज करेंगे तो ये कैसे बन जाएगा?
गर्ल्स बन जाता है। यानी कि जब हम उसमें एस को ऐड कर देते हैं तो वो प्लूरल बन जाता है। और जब हम इस प्लूरल फॉर्म को या सिंगुलर फॉर्म को ही जब हम Possessive में शो करेंगे तो हमारा क्या बनेगा? गर्ल अपॉस्ट्रॉफी एस बन जाएगा। फिर ये वाला एस नहीं लगेगा, फिर हम क्या करेंगे? अपॉस्ट्रॉफी के बाद एस लगाएँगे। सिंपल एस जोड़ना तो ये प्लूरल फॉर्म बन जाती है। एक लड़की बहुत सारी लड़कियाँ, एक लड़की बहुत सारी लड़कियाँ। लेकिन इसका मतलब क्या होता है? लड़की का, लड़की का। हम्म, और ये इसका मतलब होता है लड़कियाँ, बहुत सारी लड़कियाँ। और इसका मतलब होता है लड़की, यानी कि एक लड़की, लड़की, लड़कियाँ और लड़की का। लड़की का क्या? कोई भी सामान, जैसे लड़की का बैग है ना, तो लड़की का जब बैग होगा तो जब हम उसको इसी तब हम उसको लिखेंगे गर्ल अपॉस्ट्रॉफी एस। ये एक लड़की है, जब हमने इसको प्लूरल बना दिया तो लड़कियाँ हो गया, लेकिन जब हमने इसको Possessive फॉर्म में बदला तो ये गर्ल अपॉस्ट्रॉफी एस बन गया। अब इन Possessive को, Possessive को चेंज करने की भी रूल है कि हर जगह तो आप नहीं लगा सकते, रूल पर डिपेंड करेगा कि आप Possessive फॉर्म को कैसे अप्लाई करोगे। अब we will take one more example, cat, एक कैट है जैसे, हम्म, कैट, उसके बाद प्लूरल करने के लिए हम क्या करेंगे, उसमें एस को ऐड कर देंगे। एक बिल्ली, बहुत सारी बिल्लियाँ, लेकिन जब हम इसमें कर देंगे कैट अपॉस्ट्रॉफी एस कर देंगे तो ये क्या बन जाएगा, बिल्ली का। ये हमारा क्या बन गया, बिल्ली का या बिल्ली की पूंछ, है ना। कैट्स अगर हम टेल कर दें यहाँ पर तो हम इसको ऐसे भी लिख सकते हैं कैट्स टेल, है ना। पूंछ किसकी है, बिल्ली की है। तो it is showing ownership, it is, है ना, it is showing ownership. This is the word ownership show करना, पोजेशन, पोजेशन शो करना, पजेसिव्स को, आ, इसी तरह से हम यहाँ तक हम समझेंगे। ये हो गए हमारे पजेसिव्स। नेक्स्ट, और इसको हम कैसे शो करते हैं, इसको हम इस निशान से शो करते हैं। This is apostrophe का सिंबल है और इसमें एस ऐड कर देते हैं तो ये अपॉस्ट्रॉफी एस बन जाता है। लेकिन अब इनके कुछ रूल्स हैं, जैसे कि ये तो सिंगुलर चीज़ के लिए हो गया, अब प्लूरल के लिए क्या रूल है। रूल वन क्या कहता है हमारा, कि अगर प्लूरल कोई चीज़ है, मतलब सिंगुलर में तो आपने ये रूल लगा दिया, लेकिन अगर गर्ल्स स्कूल होता है, जैसे गर्ल्स, हम्म, प्लूरल है ये लड़कियाँ, ये लड़कियाँ हैं प्लूरल, लड़कियों का जब स्कूल होता है तो उसको गर्ल्स स्कूल लिखते हैं ना, तो हम उसमें क्या करते हैं, गर्ल्स लिख के केवल अपॉस्ट्रॉफी का सिंबल लगा देते हैं। गर्ल्स लिख के केवल अपॉस्ट्रॉफी का, there is no need to add another S, दूसरे एस को ऐड करने की कोई ज़रूरत यहाँ पर नहीं है। गर्ल हो गया, गर्ल्स हो गया, अपॉस्ट्रॉफी लगा दिया, तो गर्ल्स स्कूल। हम्म, एक रूल तो यह है कि प्लूरल फॉर्म में इस तरह से हम चेंज करते हैं। लेकिन कुछ, कुछ प्लूरल ऐसे होते हैं, कुछ प्लूरल वर्ड ऐसे होते हैं, ये एंडिंग विद, यहाँ पे मैं और एक चीज़ लिख देती हूँ, प्लूरल एंडिंग विद एस, जो एस पर एंड होंगे। लेकिन अब यहाँ पर रूल टू हमारा क्या कहता है, plural not ending with S, जब एस का यूज़ नहीं, जहाँ पर हम एस को ऐड नहीं करते हैं, नो यूज़ होगा। जैसे एग्जाम्पल क्या है, चिल्ड्रन, चिल्ड्रन बहुत सारे बच्चे, चाइल्ड माने होता है एक बच्चा, है ना। यहाँ पे हम देखो चाइल्ड, चाइल्ड मीन्स एक बच्चा, चिल्ड्रन माने बहुत सारे बच्चे। तो जब चिल्ड्रन होगा then तब हम क्या करेंगे, वहाँ पर हम अपॉस्ट्रॉफी एस को लगाएँगे। अब ये वाला प्लूरल और ये वाले प्लूरल में क्या डिफरेंस है, क्योंकि ये गर्ल्स स्कूल है, एंडिंग विद एस है, एस पर ख़त्म हो रहा है, तो हम यहाँ पर केवल अपॉस्ट्रॉफी लगाएँगे। लेकिन ये वाला, इस वाले प्लूरल में ये भी प्लूरल है और ये भी प्लूरल है, ये भी हमारी प्लूरल फॉर्म है, हम्म, चिल्ड्रन, लेकिन ये ending not ending with S है, यहाँ पर एस एंड में नहीं है, तो अब तब हमें क्या करना है, अपॉस्ट्रॉफी एस को ऐड करना है। रूल थर्ड है, थर्ड नंबर रूल में हम क्या बोलेंगे, जैसे कुछ प्रॉपर नाउन्स होते हैं, proper nouns like, uh, proper nouns, suppose एक लड़का है विकास, है ना, तो ये सिंगुलर भी है, प्रॉपर नाउन भी है, क्योंकि ये नाम है, स्पेशल नेम है। हम्म, स्पेशल नेम जब होता है तो वो क्या होता है, प्रॉपर नाउन होता है। तो प्रॉपर नाउन में जब ये एंडिंग विद एस हो रहा है तो हम यहाँ पर क्या करेंगे, एपोस्ट्रॉफी एस हम लगा देंगे। और जैसे एक और एग्जांपल, जेम्स में भी अपोस्ट्रॉफी एस हम लगा देंगे। But there are certain rule जहाँ पर एस एंड होने के बाद, यहाँ पर एस एंड हुआ तो हमने अपोस्ट्रॉफी एस लगाया, यहाँ पर एस था तो यहाँ पर हमने केवल अपोस्ट्रॉफी लगाया। It depends on rule कि आप पॉजेसिव्स को कैसे दिखाएंगे, कैसे शो करेंगे। ओके, तो rule third is this. Rule fourth में क्या है? रूल नंबर फोर ये क्या बोलता है कि सम प्रॉपर नाउन, कुछ प्रॉपर नाउन जो होते हैं, some proper noun ending with S, जो कुछ प्रॉपर नाउन है वो एंडिंग विद जब एस होंगे तो वहाँ पर क्या लगेगा? We will use, we will use only apostrophe, we will use only apostrophe को हम केवल वहाँ पर यूज़ कर देंगे। एग्जाम्पल जैसे, एग्जाम्पल है सॉक्रेटीज। तो सॉक्रेटीज में हमें क्या करना है, सॉक्रेटीज का, सॉक्रेटीज का भी तो पोजीशन शो करना है ना, कैसे Possessive बनाएंगे उसको। सॉक्रेटीज केवल हम अपोस्ट्रॉफी एस को यूज़ कर देंगे, है ना, ओनली अपोस्ट्रॉफी एस, है ना, only apostrophe, sorry, only apostrophe को ऐड करेंगे, राइट। तो सॉक्रेटीज, क्योंकि ये डिफरेंट रूल्स हैं, रूल्स फोर में जैसे हम बोल रहे हैं कि एंडिंग विद एस है, ये भी एंडिंग विद एस है, बट यहाँ पर हम अपोस्ट्रॉफी लगा देंगे। हम्म, जैसे जीसस है, जीसस भी ऐसे ही है, एंडिंग विद एस, एस पर ख़त्म हो रहा है, बट हमें यहाँ पर क्या करना है, इसको Possessive बनाने के लिए हम केवल अपोस्ट्रॉफी का सिंबल ऐड कर देंगे and it will become, it will become possessive. ये बन जाएगा हमारा Possessive.
हम्म, अब जैसे हमारी, हमने इसमें देखा, ये हमारा यहाँ तक हमने Possessive पढ़ा। Possessive के डिफरेंट डिफरेंट रूल्स हैं कि कहीं पर हमारा प्लूरल है, कहीं पर सिंगुलर है, तो सिंगुलर के प्लूरल के सबके रूल्स जो हैं डिफरेंट है। हर किसी के रूल को हम अलग तरीके से अप्लाई करते हैं। अब जैसे हम इन रूल्स को एक सीरीज़ वाइज हम लिखते जाएंगे, जैसे रूल्स, हम्म, कैसे अभी हमें इन रूल्स को कैसे लिख देंगे, नहीं इसको हम ऐसे लिखते हैं, नाउन, नाउन की Possessive, क्योंकि हम नाउन का ही तो Possessive फॉर्म बना रहे हैं, है ना, हम नाउन का ही Possessive फॉर्म बना रहे हैं। अभी हम कैसे बनाएंगे, इसके रूल्स हैं डिफरेंट, अलग-अलग रूल हैं। सिंगुलर नाउन है, सिंगुलर नाउन का एग्जाम्पल क्या है हमारा, एग्जाम्पल क्या है, जैसे बॉय है, ठीक है, सिंगुलर नाउन में क्या है, बॉय है। तो इस बॉय में हम क्या करेंगे, ऐड, क्या ऐड करेंगे, अपोस्ट्रॉफी एस को ऐड करेंगे, अपोस्ट्रॉफी एस को ऐड करेंगे। बी में plural noun ending, it will be easy, plural noun ending with S, जैसे गर्ल्स, यहाँ पे हम एग्जांपल भी देंगे गर्ल्स, है ना। तो इस वाले में हम क्या करेंगे, ऐड ओनली एपोस्ट्रॉफी, केवल हम एपोस्ट्रॉफी ऐड करेंगे। Now third is plural noun that जो डज नॉट एंड, यानी जो ख़त्म नहीं होता है, does not end with S, जो प्लूरल नाउन एस पर ख़त्म नहीं होता है, हम्म, जैसे यानी कि एस वहाँ पर नहीं होगा, यानी कि एस को हम, एस का यूज़ वहाँ पर नहीं होगा, इस तरह से आप समझ लेंगे। तो एस का यूज़ नहीं होगा, उसका एग्जाम्पल क्या है, चिल्ड्रन। तो चिल्ड्रन में हमें क्या करना है, ऐड अपोस्ट्रॉफी एस, ये प्लूरल हो गया, ये सिंगुलर हो गया, ये दो, ये प्लूरल हो गया। इस वाले प्लूरल में और इस वाले प्लूरल में डिफरेंस है। नेक्स्ट is अब प्रॉपर नाउन भी दो तरह के हैं, इस, इसके अकॉर्डिंग, पॉजिटिव्स के according proper noun ends with S, S के साथ एंड हो रहा है तो वहाँ पर हम क्या करेंगे, ऐड अपोस्ट्रोफी एस, वहाँ पर हम अपोस्ट्रोफी एस ऐड करेंगे। और some proper noun, some proper nouns that ends with, that end, that also ends with, किसके साथ एंड होते हैं, एस के साथ, तो वहाँ पर हम क्या यूज़ करेंगे, add only apostrophe, add apostrophe only. इसका एग्जाम्पल क्या है सम प्रॉपर नाउन का, जैसे सोक्रेटिस, सोक्रेटिस, जेम्स, है ना। तो इसके अंदर हम क्या ऐड कर देंगे, सोक्रेटिस को हम क्या बना देंगे यहाँ पर, एपोस्ट्रोफी, केवल एपोस्ट्रोफी। लेकिन इस वाले में proper noun and with S में हम क्या करेंगे, इसका एग्जाम्पल है सपोज विकास, तो हम विकास के साथ क्या ऐड करेंगे, एपोस्ट्रोफी एस। तो ये क्या बन जाएगा हमारा यहाँ पे, विकास में एपोस्ट्रोफी एस हमारा लग जाएगा। ठीक है, दिस इज़ द वे कि हम पॉजिटिव्स को यूज़ करेंगे। सिंगुलर नाउन जब होगा, जैसे बॉय एक सिंगुलर नाउन है, गर्ल है, है ना, तो जो भी सिंगुलर नाउन्स हैं वहाँ पर हम अपोस्ट्रोफी एस यूज़ करेंगे। जो सिंगुल, जो प्लूरल नाउन है, जिस, जो एंड होता है एस पर, जैसे गर्ल्स, जो एंड होता है एस पर, उसमें हम क्या ऐड करेंगे, ओनली अपोस्ट्रोफी ऐड करेंगे। जो दूसरा प्लूरल नाउन है जो डज नॉट एंड, जो ख़त्म नहीं होता है, एस पर ख़त्म नहीं होता है, जैसे चिल्ड्रन, वहाँ पर हम ऐड करेंगे apostrophe S. Proper noun, there are some proper nouns जो एस पर एंड होते हैं, वहाँ पर भी हम अपोस्ट्रोफी एस लगाएँगे। ये प्रॉपर नाउन है, ये भी इंपॉर्टेंट बात है कि ये भी प्रॉपर नाउन है, ये भी प्रॉपर नाउन है, बट डिफरेंस इज दिस कि इस वाले प्रॉपर नाउन में एंड विद एस हो रहा है तो अपोस्ट्रोफी एस हम लगाएँगे, और इस प्रॉपर नाउन में जो ये भी एंड हो रहा है एस पर ही, वहाँ पर हम केवल अपोस्ट्रोफी लगाएँगे। ओके, सो आई होप आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। If you like the, if you like my video, please like, share and subscribe. So that's all for today. Take care and have a nice day. Thank you.